हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel Shrisha visual art gallery में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ UGC NET JRF visual art का जुलाई 2018 का सेकंड क्वेश्चन पेपर डिस्कस करूंगी, जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल भी है। ये क्वेश्चन टोटल 100 क्वेश्चन है, लेकिन एक ही वीडियो में 100 क्वेश्चन बनाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए इसको मैं दो पार्ट में बनाई हूँ, एक फर्स्ट पार्ट और एक सेकंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट में 50 क्वेश्चन और सेकंड पार्ट में 50 क्वेश्चन। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा के ओलियोग्राफों को माना जाता है। ऑप्शन है अभिव्यक्ति परक शैली, बाजार शैली, यूरोपीय शैली, उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर है फोर्थ, उपयुक्त सभी, क्योंकि राजा रवि वर्मा का जो ओलियोग्राफ है वो अभिव्यक्तिवादी परक भी कहा कहते हैं, बाजार शैली भी कह सकते हैं, यूरोपीय शैली भी कह सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, रिलीफ प्रिंटिंग प्रक्रियाएं कौन सी हैं? प्लेनोग्राफी और सैरीग्राफी, लिथोग्राफी और वुडकट, एक्वाटिंट और dry point, lithography dry point और वुडकट। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, लिथोग्राफी और वुडकट। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, ब्रेयर के रूप में भी जाना जाता है। Soft ground, block of wood, rubber roller, squeegee. तो इसका राइट आंसर है थर्ड, रबर रोलर। ब्रेयर के रूप में जाना जाता है रबर रोलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, कंस्ट्रक्शन जे किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर है थर्ड, यानी कि C, Jagdish Dey. Next question है फाइव, छापा चित्र फाइव फेसेस का सृजन किसके द्वारा किया गया? विशन कुमार भरद्वाज, सुभा घोष, शुक्ला सावंत, मोती झरोटिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, बिशन कुमार भरद्वाज। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, राजा रवि वर्मा के छापा चित्रों को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजा रवि वर्मा के छापा चित्रण को कहा जाता है ओलियोग्राफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, वो क्या है जो सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग की सतह को फोटो सेंसिटिव बनाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B, potassium dichromate. Next question है एट, भारत में किस काल में लिथोग्राफी प्रिंटिंग का प्रारंभ हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, 1825 से 1830। लेकिन इसका सही मायने में राइट आंसर है 1822, क्योंकि लिथोग्राफ भारत में सबसे पहले लिथोग्राफी प्रिंटिंग का प्रारंभ 1822 में कोलकाता में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine, the Royal Academy London की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, सर जोशुआ रेनाल्ड्स। इन्होंने ही the Royal Academy of London की स्थापना की थी और किस सन में की थी? सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन, The non objective world नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, काजिमीर मिलाविच। ये सर्वोच्चवाद के प्रणेता माने जाते हैं और सर्वोच्चवाद का उदय 1913 ईस्वी में हुआ था। इनकी ही एक काजिमीर मिलाविच की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है the non objective world. Next question है eleven, Kangra painting on love नामक पुस्तक का लेखक कौन है? ऑप्शन है O C Ganguly, W G Archer, M S Randhawa, Anand Kumar Swami. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, एम एस रंधावा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, अंकुरण नामक चित्र का चित्रण किसके द्वारा किया गया? M F Husain, S H Raza, M N Souza, K K Hebbar. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, एस एच रजा। रजा ने ही अंकुरण नामक चित्रण चित्रित किया था। ये इनकी काफ़ी प्रसिद्ध चित्रण है। और हम सैयद हैदर रजा की बात करें तो ये प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के सदस्य भी रहे हैं और इनका जन्म 1922 ईस्वी में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, किस लघु चित्र शैली में मुख्य रूप से आखेट विषय वस्तु से संबंधित चित्रों का निर्माण किया गया है? किशनगढ़ शैली, कोटा शैली, कांगड़ा शैली, बसौली शैली। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, कोटा शैली। कोटा शैली का मुख्य विषय शिकार के दृश्य रहे हैं और इन्हीं कोटा शैली में ही कई चित्रकारों ने इसके अलावा भी अन्य चित्र बनाए, शेर का चित्र बनाया, चीता का चित्र बनाया, सुअर का चित्र बनाया, इसके अलावा हाथियों की लड़ाई का दृश्य बनाया। और कोटा शैली में ही सबसे प्रसिद्ध जो राजा माने जाते थे वो थे राजा उम्मेद सिंह। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन, अमूर्त कला की पहली अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी वर्ष में हुआ था। तो इसका राइट आंसर है 1930 ईस्वी पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, उस स्थान का नाम बताइए जहां भारत महोत्सव के दौरान नौ तंत्र विषय वस्तु से संबंधित प्रदर्शनी आयोजित की गई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा second, Los Angeles. Next question है सिक्सटीन, अरमरी शो के नाम से ज्ञात आधुनिक कला की प्रदर्शनी अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी किसके द्वारा आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, वॉल्ट कुहन और आर्थर बी डेविस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सेवनटीन की, सेरिफ आकार के साथ टाइप फेस डिजाइनों के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करने के लिए सामान्यतः शब्द है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि Roman is the right answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एप्पल कंप्यूटर्स इंक के आइकॉनिक प्रतीक को डिजाइन के दौरान तैयार किया जाता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Fourth, Rob Janoff. Next question है नाइनटीन, उस टाइपोग्राफर का नाम बताइए जिसने भर्त्सना की letters are not pictures but signs for sounds. तो इसका राइट आंसर है third, Eric Gill. Next question है, किसने 1920 के दशक मध्य से सोलराइजेशन को फोटोग्राफिक तकनीक के साथ प्रयोग किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि मैन रे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, एक पाठ में पहले शब्द का पहला अक्षर जो बड़े आकार में सेट है का विस्तार नीचे के टाइप की पंक्तियों में होता है को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, यानी कि ड्रॉप कैप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलिश स्कूल ऑफ पोस्टर का ऐतिहासिक रूप से समकालीन कला की नई और रचनात्मक शाखा के रूप में विकास हुआ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि फर्स्ट, दूसरे विश्व युद्ध के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य में पहली संपूर्ण रूप से ऑल फोटोग्राफी समाचार पत्रिका थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, लाइफ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्यधिक सुलेख अलंकरण के साथ इटैलिक कैरेक्टर्स को कहा जाता है। रॉक बेल कैरेक्टर्स, श्वास कैरेक्टर्स, लोगोटाइप, एसीमेट्रिक कैरेक्टर्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, श्वास कैरेक्टर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें twenty five, art and visual culture in India नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, गायत्री सिन्हा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा पूर्ण रूप से विकसित कलिंग शैली मंदिर वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, लिंगराज मंदिर, क्योंकि लिंगराज मंदिर कलिंग शैली की सबसे प्रसिद्ध मंदिर मानी जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, हुमायूं के मकबरा का मुख्य वास्तुकार कौन था? मिरक मिर्जा गयास, उस्ताद अहमद, मीर अब्दुल करीम, उस्ताद ईसा सिराजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा first, Mirak Mirza Ghiyas. Next question है, यूरोपीय चित्रकार का नाम बताइए जिसे रहस्यपूर्ण तरीके से लंबी छायाओं, खाली सड़कों और विधियों के चित्रों के लिए जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, जियोर्जियोन सिरिको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, कला आलोचक का नाम बताइए जिन्हें सौंदर्य शास्त्र में सिग्निफिकेंट फॉर्म के बारे में बात की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि Clive Bell is the right answer. Next question है, तालमान से संबंधित है। राइट आंसर फर्स्ट, प्रतिमा विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन, नैनसुख पहाड़ी चित्रकला के प्रसिद्ध चित्रकार हैं, मुख्य रूप से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि फोर्थ, जसरोटा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू, निम्नलिखित में से चित्रकार का नाम बताइए जिसे ज्यामिति एब्स्ट्रैक्ट के लिए जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, काजिमीर मेलाविच।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, अगस्त रोंदा ने मुख्य रूप से के साथ काम किया? प्लास्टिसाइन, वैक्स, क्ले, संगमरमर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्ले, यानी कि third is the right answer. Next question है, कौन सा मिश्र धातु नहीं है? Bronze, brass, copper, white metal. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, यानी कि कॉपर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्वेस्टमेंट मोल्ड से संबंधित है? Multiple casting, bronze casting, fibre glass casting, rubber casting. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, यानी कि ब्रॉन्ज कास्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध एक्सटेंसी ऑफ सेंट टेरेसा का मूर्तिकार कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, बर्निनी। बर्निनी की सबसे प्रसिद्ध मूर्ति है ecstasy of Saint Teresa. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, उस मूर्तिकार का नाम बताइए जो ललित कला एकेडमी नई दिल्ली का अध्यक्ष था। Dhanraj Bhagat, Chinta Manikar, B S Kat, Sankhurai Chaudhary. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, शंखुराय चौधरी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, उस मूर्तिकार का नाम बताइए जिसे भारतीय रिजर्व बैंक नई दिल्ली का पाषाण मूर्ति यक्ष यक्षिणी के निर्माण के लिए नियुक्त किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा third, Ram Kinkar Baij. Next question है थर्टी नाइन, बिस्किट फायरिंग से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि second is the right answer, ceramics. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, मैलेट से संबंधित है stone carving, wood carving, bronze casting, direct metal sculpture. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, यानी कि वुड कार्विंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, एपोकैलिप्स। एपोकैलिप्स हो जाएगा Albert Durer. The dance of death हो जाएगा Hans Holbein. Los Caprichos Francisco de Goya. Three crosses Rembrandt. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, पहले का तीसरा, दूसरे का दूसरा, तीसरे का चौथा और चौथे का पहला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, डिगिंग। डिगिंग का हो जाएगा इंग्रेवर, डिगिंग इंग्रेवर। फिर cutting, blade, carving, gouge, scratching, needle. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, तीसरे का चौथा और चौथे का तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, एक सौ पाँच ए डी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कागज। फिर है दो सौ बीस वुड ब्लॉक, पंद्रह सौ बारह ये हो जाएगा एचिंग। फिर उन्नीस सौ चार ऑफसेट प्रिंटिंग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहले का तीसरा, यानी कि second is the right answer. पहले का तीसरा, दूसरे का दूसरा, तीसरे का चौथा और चौथे का पहला।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें फोर्टी फोर, प्लेनोग्राफी। प्लेनोग्राफी का है मैट्रिक्स अपने मूल सतह को बनाए रखता है। फिर है स्टेंसिल, इनका हो जाएगा मेम्ब्रेज के माध्यम से छपाई सामग्री दबाई जाती है। फिर है कोलोग्राफी, छापा सतह पर टेक्सचर सामग्री चिपकाई जाती है। फिर देन लास्ट हम बात करें वुड कट की, तो ठप्पा छपाई की पद्धति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, पहले का चौथा, दूसरे का दूसरा, तीसरे का पहला और चौथे का तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, कंवल कृष्ण। तो कंवल कृष्ण का हो जाएगा दिल्ली शिल्पी चक्र, हिम्मत शाह ग्रुप 1890, अनुपम सूद ग्रुप एट, मोहन सामंत इनका हो जाएगा बॉम्बे ग्रुप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है forty six, speaking tree. Speaking tree का हो जाएगा रिचर्ड लियोन। फिर है बिगनिंग ऑफ साउंड, इनका हो जाएगा पी टी रेड्डी। फिर है city square Giacometti, Armory Show Arthur B Davis. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, पहले का चौथा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला और चौथे का दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty seven, temple of Angkor Wat, इसका मिलान हो जाएगा खामेर कला। फिर टेम्पल ऑफ हेरा यूनानी कला। फिर टेम्पल, टेम्पल ऑफ इंस्क्रिप्शंस, तो इसका हो जाएगा माया कला। फिर हम बात करें जिगुरेट की, तो जिगुरेट हो जाएगा एलामी कला, यानी कि पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, तीसरे का तीसरा और चौथे का चौथा। Fourth is the right answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है forty eight, Anjali Ila Menon. Anjali Ila Menon का है mutation, Arpana Kaur threaded city, Gogi Sarojpal तो इनका हो जाएगा इंटरनल बर्ड। फिर अर्पिता सिंह, इनका हो जाएगा ए ट्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, यानी कि पहले का दूसरा, दूसरे का चौथा, तीसरे का तीसरा और चौथे का पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, सर्वोत्कृष्ट कारपोरेट मार्क्स को उनके डिजाइनरों के साथ सुमेलित कीजिए। नाइक शूज, नाइक शूज का क्या हो जाएगा? कैरोलिन डेविसन। फिर है डायशे बैंक, इसका हो जाएगा एंटन स्टेनकोनोवस्की। फिर है परमाणु निरंतरीकरण, तो इसका हो जाएगा जेराल्ड हाल्टन। फिर एप्पल कंप्यूटर, इनका हो जाएगा रॉब जेनॉफ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड, यानी कि पहले का तीसरा, दूसरे का चौथा, तीसरे का दूसरा और चौथे का पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में महत्वपूर्ण आविष्कारकों को उनके आविष्कर्ताओं से सुमेलित करें। तो इसका पहला हो जाएगा ओबास्कुरा कैमरा का, जोसेफ निस्फोर निप्से। फिर है डैग्रोटाइप, इसका हो जाएगा लुई डैगरे। फिर है कैलोटाइप, इनका हो जाएगा डब्ल्यू एच कॉप्स टेलबॉट। फिर हो जाएगा फ्लेक्सिबल रोल फ़िल्म का, इनका हो जाएगा जॉर्ज ईस्ट मैन। इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, पहले का पहला, दूसरे का दूसरा, तीसरे का चौथा और चौथे का तीसरा। Thank you for watching my video. I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह मैं जितने भी ईयरली क्वेश्चन या फिर फाइन आर्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाऊंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.